नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का, प्रत्येक भाई बहन का, सभी का वेलकम अभिनंदन है YouTube channel Jaiswal coaching centre पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों grammar की मोस्ट इंपॉर्टेंट हम यहाँ पे 50 क्वेश्चंस की बात करेंगे। आज संधि प्रकरण की बात करेंगे। इसके पहले समास के टॉप 20 क्वेश्चन प्रकरण की ऑलरेडी बात कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी आपको लिंक भी दे दिया गया है। ये 50 प्रश्न ऐसे हैं, पूरा संधि का चैप्टर आपका क्लियर कर देंगे। एक एक निचोड़ आपका, एक एक तोड़ निचोड़ का तोड़ संधि का बिल्कुल मरोड़ के रख देंगे, क्योंकि एग्जाम में कैसा भी प्रश्न आए आपका सटीक उत्तर, आपका सटीक आंसर होना चाहिए, स्कोर में वृद्धि होना चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं संधि के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न बाई जायसवाल सर। पहला प्रश्न है और आप लोग भी प्रत्येक प्रश्न का अपने तरीके से, अपने इच्छा अनुसार, अपने ज्ञान के भंडार के अनुसार फीडबैक कर सकते हैं, क्योंकि मैं जानता हूं आप सभी लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता हैं। चलिए शुरुआत करते हैं प्रथम प्रश्न की। साथियों, प्रेरणा इस पद में शब्द संधि का विच्छेद होगा। प्रेरणा स्पद होगा, प्रेरणा आस्पद होगा, प्रेरणा पद होगा या प्रेरणा आस्पद की बात करेंगे। तो प्रेरणा इस पद में संधि विच्छेद का सभी लोग बताइए कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पे प्रेरणा और आस्पद क्या हो जाएगा? प्रेरणा आ आ मिलके बड़ा आ में परिवर्तित हो रहा है, कौन सा संधि होगा? संधि का नाम आपको बताना है। हम विच्छेद बता रहे हैं, आपको संधि नाम बताना है। हम संधि नाम बताएंगे, आपको विच्छेद बताना है। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है। इनमें से कौन सा संधि जो है शब्द सही दिया गया है? दिग्धन मंडल दिग्मंडल, अनधन ऋतु अनरत, मातृधन इच्छा मातृच्छा, देवी धन अवतरण दिव्यावतरण की बात करें तो इनमें से कौन सी संधि जो है शब्द सही दिया गया आपको चयन करके बताना है। तो यहाँ पे जो दिया गया अन्न धन रित बराबर अनरत दिया गया है। क्या दिया गया है? अन्न धन रित बराबर अनरत की बात करेंगे और ये कौन सा हो जाता है सभी लोग बताइएगा। क्या हम गुण संधि की बात कर रहे हैं या वृद्धि की बात करेंगे? कौन सा संधि होगा सभी बताइए। जी हाँ, बी ऑप्शन की बात करेंगे, बी ऑप्शन में संधि है। बाकी जितने भी दिए गए यहाँ पे आपका संधि का कोई भी मेल हमें नहीं दिख रहा है। अगर आपको दिख रहा हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बता दीजिएगा। तीसरा प्रश्न है, इनमें से कौन सा संधि शब्द सही दिया गया है? एक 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 एक, रवि धन इंद्र रविंद्र, अतिधन अधिक अत्याधिक, वर्षा धन ऋतु वर्षतु की बात करें तो वर्षा धन ऋतु वर्षतु वर्षऋतु। देखिए एक धन एक बराबर यहाँ पे कौन सा दिया गया है, क्या होता है सभी लोग बताइए। अब आप कहेंगे कि ये तो भैया एक धन एक बराबर दो होता है, अगर एक एक लिख देंगे घेरा बन जाता है। ठीक है, ये अपने अपना है, लेकिन यहाँ पे हम संधि व्याकरण की बात करेंगे, आपकी hindi grammar की बात करेंगे। ठीक है, चलिए सभी कमेंट कीजिएगा, फटाफट अंदाज में कमेंट कीजिए।
संधि की बात करेंगे हम, ऑप्शन नंबर वर्षा धन ऋतु वर्षा ऋतु की बात करेंगे। आपको पता है रवि धन इंद बराबर यहाँ पे कौन सा होगा? रविंद्र। हमारा क्या संधि विच्छेद सही दिया गया है? एक एक धन एक एक दिया गया है, क्या हमारा सही संधि विच्छेद दिया गया है? अतिधन अधिक बराबर अत्याधिक दिया गया, क्या हमारा सही संधि दिया गया है? ठीक है, यहाँ पे हम द ऑप्शन को बात करेंगे। आइए बात करेंगे फोर्थ प्रश्न की। इनमें से कौन सा संधि विच्छेद गलत दिया गया है? संस्कृत समधन कृत बराबर संस्कृत होता है, आपने पढ़ा होगा, बिल्कुल पढ़ा होगा। तद्धित तत्धन धित बराबर तद्धित, ये जो बी ऑप्शन दिया गया है, बी ऑप्शन को थोड़ा ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और अच्छे तरीके से फीडबैक कीजिएगा। ठीक है, बी ऑप्शन को पढ़िए। ग्रामर बहुत ही सरल होती है, बहुत आसान भी है, लेकिन उसको अच्छे तरीके से समझ लेना बहुत ही थोड़ा कठिन होता है, समझना कठिन होता है, बाकी सारा कुछ आसान होता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे हम किसकी बात करेंगे? तद्धित, तत्धन धित की बात करेंगे, तद्धित की बात करेंगे। और अक्सर ऐसे शब्द आपके प्रत्यय में आते हैं, उपसर्ग में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन दिए गए, संधि हमारी गलत दिए गए। ठीक है, बाकी निधन रस बराबर नीरस की बात करेंगे, अन्नधन एक बराबर अनेक की बात करेंगे, समधन कृत बराबर संस्कृत की बात करेंगे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे तद्धित जो शब्द दिया गया है, ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा गलत दिया गया है। तो आपको आपको यह बताना कि तद्धित में हमारा सही संधि विच्छेद क्या होगा। अब मैंने बताया ना, मैं कुछ और बताऊंगा, आपको कुछ और बताना है, यानी पूरा आज विलोम क्लास चल रही है। हम संधि बताएंगे, आपको संधि विच्छेद बताना है, हम विच्छेद बताएंगे, आपको संधि बताना है। ठीक है, चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न स्क्रीन पर इंतजार कर रहा है आप सभी का। अगला प्रश्न है कि गवाक्ष शब्द में सही संधि विच्छेद कौन सा होगा? गौधन अच्छ हो जाएगा, गौधन अच्छ होगा, गोधन अच्छ होगा, या आपके गवाधन अच्छ हो जाएगा। तो गवाक्ष में आपका सही संधि विच्छेद बताना है। गवाक्ष की बात करेंगे, अर्थात गोधन अच्छ की बात करेंगे। आ ओ और आ मिलके किसमें परिवर्तित हो जाता है? वा में परिवर्तित हो जाता है। जी हाँ, हम किसकी बात करेंगे? गवाक्ष का संधि विच्छेद गोधन अच्छ होगा और संधि का नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला, इनमें से कौन से विकल्प में सही संधि विच्छेद दिया गया है? अपेक्षा, अपिधन इच्छा, सरोज सरधन ओज, पावक पौधन अक, जगन्नाथ जगधन नाथ। तो आप सभी लोग परिचित होंगे, आपने शायद यह संधि नाम पढ़ा भी होगा। हम बात करेंगे पावक की बात करेंगे, ठीक है, पावक हो गया आपका, और नाविक हो गया, भावुक हो गया, नायक हो गया, ये सारे आयादि संधि के आपके, ठीक है, क्या होगा, अयादि संधि के उदाहरण हैं। और पावक में हमारा पौधनक ये संधि विच्छेद सही दिया गया है, ठीक है। जगत धन नाथ होना चाहिए, यहाँ पे जग धन नाथ दिया गया, हमारा गलत दिया गया है, ठीक है। सर धन ओज बराबर सरोज नहीं हो सकता है, ये भी हमारा गलत दिया गया है। और अपिधन इच्छा, ये भी हमारा गलत दिया गया है, क्योंकि ई और मिल के ए में परिवर्तित नहीं होता है, ठीक है। ए हमारा कैसे बनता है, क्योंकि अपेक्षा दिया गया है, ठीक है, उपेक्षा दिया गया है, तो यहाँ पे जो मिलता हमारा, ठीक है, तो आ और ई मिलके ए में परिवर्तित होता है, आ और ई मिलके ए में परिवर्तित होता है, लेकिन फिर भी हमारा कहीं ना कहीं जो हमारा सही दिया गया है, हम थर्ड ऑप्शन की बात करेंगे, इस ऑप्शन की बात करेंगे। इनमें से किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं दिया गया है? निधन ऊन बराबर न्यून, अजधन अंत बराबर अजंत, मत धन एक बराबर मतैक, महाधन ऋषि बराबर महर्षि की बात करेंगे। देखिए सभी परिचित हैं, अजंत की बात करेंगे तो अजधन अंत बराबर अजंत नहीं होता है। अब आपका फीडबैक होगा कि अजंत का सही विच्छेद क्या होगा, ये आपको खोज करना है। हम आंसर बता देंगे, खोज आपको करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप क्रिएटिविटी करेंगे, आप खोज करेंगे, उतना ही नॉलेज दोगुना चौगुना होगा, और हम चाहते हैं आपका नॉलेज बढ़े, ठीक है। तो इनमें से जो संधि की विच्छेद का सही नहीं दिया गया है वह बी ऑप्शन है। बाकी जो तीनों हमारे संधि दिए गए हैं, तीनों हमारे संधि जो है सही दिए गए हैं, ठीक है। I hope सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है स्क्रीन पर आ चुका है। आठवां प्रश्न दिया गया कि अभीप्सा का सही संधि विच्छेद क्या होगा। अभीप्सा, तो अभीप्सा का जो सही संधि विच्छेद होगा अभिधन ईप्सा होता है। और संधि नाम आपको कमेंट करके बताना है कि अभीप्सा में कौन सी संधि होगी। अभिधन ईप्सा विच्छेद होगा, संधि नाम आपको बताना है। अगला प्रश्न दिया गया कि यथेष्ट का सही संधि विच्छेद क्या होगा। यथाधन इष्ट, यथधन इष्ट, यथाधन इष्ट, यथधन इष्ट की बात करेंगे। यथेष्ट की बात करेंगे, आ और मिलके ए में परिवर्तित होता है। कौन सी संधि की बात करेंगे? गुण संधि की बात कर रहे हैं, क्या हम सही कर रहे हैं? और वृद्धि में क्या होता है? वृद्धि संधि में आ और ए मिलके ए में परिवर्तित होता है या आ और ए मिलके ए में परिवर्तित होता है। तो यथेष्ट का जो सही संधि विच्छेद हो जाएगा यथाधन इष्ट हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, किस शब्द की संधि सही नहीं दी गई है? परिधन इच्छा बराबर परीक्षा, ठीक है, अभिधन इष्ट बराबर अभिष्ट। ये जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है वह हमारा संधि बिल्कुल यहाँ पे सही हमें नहीं लग रहा है कि सही दिखा है। बाकी परीक्षा हो गया। वसुधा धन एव बराबर वसुधैव की बात करेंगे, हमने कहा आ और ए मिलके ए में परिवर्तित होता है, वृद्धि संधि की बात करते हैं। बी धन आप बराबर व्याप्त, ये भी सही दिया गया, लेकिन जो सेकंड ऑप्शन दिया गया अभिधन इष्ट बराबर अभिष्ट दिया गया है, ये हमारा संधि सही नहीं दिया गया।
एंड अगला प्रश्न है, उद्धार में कौन सी संधि होगी? कहते हैं ना मेरा उससे उद्धार हो गया, चलो बढ़िया हुआ, इससे तो उद्धार मिल गया। तो ये जो उद्धार शब्द है इसका संधि विच्छेद आपको बताना है। और उद्धार संधि का जो संधि विच्छेद होता है, पहले बात तो जो संधि में आता है स्वर व्यंजन विसर्ग जो आता है, ठीक है, इनमें से उद्धार में जो संधि होगी वह हमारी कौन सी हो जाएगी? वह हमारी होगी व्यंजन संधि की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? व्यंजन संधि में। और व्यंजन संधि में कौन सा आपका होगा? देखिए व्यंजन के साथ स्वर या व्यंजन के मेल से उत्पन्न संधि को व्यंजन संधि कहा जाता है, ठीक है। तो उद्धार में कौन सी संधि होगी? हमारी व्यंजन संधि होगी। और इसका जो संधि विच्छेद है वह आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए आई होप आप लोग कमेंट कर देंगे, ठीक है। चलिए कर देंगे कि नहीं कर देंगे सभी बताइए। चलिए कर देंगे, आप आप सभी लोग ज्ञानी हैं, कर देंगे बिल्कुल, नो डाउट। अगला प्रश्न है, शूर ऊष्मा में कौन सी संधि होगी? शूर ऊष्मा, यण की बात करेंगे, गुण की बात करेंगे, वृद्धि की बात करेंगे, यण की बात करेंगे। यण यहाँ पे दो बार दे दिया गया है, ठीक है। तो शूर ऊष्मा की बात करेंगे, यो शब्द आ गया है, मैंने बताया ना, ठीक है। तो जहां पर आ और उ मिलके ओ में परिवर्तित होता है, आ और ई मिलके ए में परिवर्तित होता है, गुण संधि की बात की जाती है। जैसे सूर्योदय, नरोत्तम, महोशय, महोरी, देवर्षि, ठीक है, ये हमारे क्या होते हैं? गुण संधि के हैं। तो सूर्योष्मा हो गया, ये हमारा क्या हो जाएगा? सूर्योदय, सूर्योष्मा, ये हमारी कौन सी हो जाएगी? गुण संधि की बात करेंगे और इसका जो हो जाएगा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, वांग्मय में कौन सी संधि होगी? वृद्धि होगी, स्वर होगी, व्यंजन होगी, आयादि होगी। बहुत ही सिंपल साधारण सा प्रश्न है। तो वांग्मय में जो संधि हो जाएगी वो हमारी व्यंजन संधि की बात करेंगे, थर्ड ऑप्शन की बात करेंगे। अगला जो प्यारा न्यारा सा प्रश्न है कि उल्लास में कौन सी संधि होगी? विसर्ग होगी, व्यंजन होगी, स्वर होगी, आयादि होगी। सभी कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो उल्लास में हमारी कौन सी संधि हो जाएगी? उल्लास में भी आपकी, ठीक है, उत्धन लास, उल्लास की बात करेंगे, व्यंजन संधि की बात करेंगे। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, नायक में कौन सी संधि है? विसर्ग की बात करेंगे, आयाद की बात करेंगे, यण की बात करेंगे, गुण की बात करेंगे, ठीक है। संधि और समास की ठीक हम ऑलरेडी वीडियो ये, ये आपके इस क्लास के एंड स्क्रीन पे जैसे आएगा वीडियो लग, ठीक है, क्लास हम कर देंगे ऑलरेडी। संधि और समास की ट्रिक भी ऑलरेडी आपको वीडियो मिल जाएगी, ठीक है, ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है, अपडेटेड है, जरूर देख लीजिएगा, विजिट कर लीजिएगा। लेकिन पहले पचास प्रश्न कर लेते हैं। नायक में कौन सी संधि होगी? सभी परिचित होंगे, नायक में आपकी आयादी संधि होगी, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, ठीक है। नायक नयनम नायक है, नय धन अकह बराबर नायक है, ठीक है। तो नय धन अक नायक की बात करेंगे। भवन हो गया, भोधन अन अन भवन भावने, पाव कह, नाविक है, भाव कह, ये सब सारे हमारे आयादी संधि के एग्जाम्पल्स हैं।
अगला है सरोज का संधि विच्छेद क्या होगा भैया, सभी बताइएगा। सरोज की बात करेंगे तो सरह धन जा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि दुर्ग शब्द का संधि विच्छेद बताना भैया, तो दुर्ग शब्द का जो संधि विच्छेद होता है दो धन का की बात करेंगे, ठीक है, बा ऑप्शन की बात करेंगे। दीर्घ संधि का उदाहरण बताना है भैया, तो दीर्घ संधि का जो उदाहरण दिया गया है वो हमारा पृथ्वीश, पृथ्वी धन ईश बराबर पृथ्वीश की बात करेंगे, ठीक है, बा ऑप्शन की बात करेंगे। बाकी एक एक की अगर बात करें तो यह वृद्धि संधि में आ जाता है, और नयन की बात करते हैं तो किसमें आ जाता है, सभी परिचित होंगे, तो ये हमारा आयादि में फिर पहुंच जाता है, ठीक है। पृथ्वीश की बात करेंगे, नरेंद्र हमारा गुणसंधि क्या आएगा, नरे धन इंद्र बराबर नरेंद्र की बात करेंगे। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, समधन चय का संधि संधि पद करता होगा, कौन सा होगा? समधन चय का यहाँ पे संधि पद कर्ता पूछा गया है, तो समधन चय का जो संधि पद कर्ता हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? संचय और संचय, ये दोनों में रूप होगा, दोनों रूपों में होगा, अर्थात आवा शा आवा जो है दोनों रूपों में होगा। समधन चय का संधि पद हमारा संचय और संचय ये दोनों रूपों में हो जाएगा, क्योंकि हिंदी संस्कृत दोनों मान्य है आपके। उज्जल को जब संधि पद क्या होगा, उज्जल का, तो ये काफ़ी बार नाइन टेंथ में हम पढ़ते आए हैं कि ऐसा शब्द आता रहा है और काफ़ी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये शब्द आता है। तो उज्जल का जो संधि पद होता है उतधन जल होता है, बा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। कभी कभी उज्जल का शुद्ध रूप में भी पूछा जाता है कि उज्जल का शुद्ध रूप क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे जो जा होता है, दो जा होते हैं, वो भी आधे आधे जा होते हैं जो वहाँ से लगे हुए होते हैं। तो उज्जल का सही संधि विच्छेद जो होता है वह क्या होगा, उतधन जल होता है, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। श्रवण शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होता है? श्रवण, ठीक है, आपने पेडागॉजी में पढ़ा होगा, श्रवण यानी सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ठीक है। श्रवण यानी क्या होता है, सुनाई देना। तो श्रवण शब्द का जो सही संधि विच्छेद होता है श्रवधन अन की बात करेंगे, थर्ड ऑप्शन की बात करेंगे। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि संधि विच्छेद जे धन अंत में कौन सा शब्द बनता है? जयंती, जयंती, ठीक है, शब्द देखिए जयंती बनेगा, लेकिन अब हमें यह भी मालूम होना चाहिए कि शुद्ध रूप में जयंती कौन सी होती है, ठीक है। तो जे धन अंत में जो हमारा जयंती बनेगी वह हमारा बापसन बनेगा। क्या हम सही कर रहे हैं? सभी लोग बता दीजिएगा, फीडबैक कर दीजिएगा। मनवंतर शब्द में कौन सी संधि होगी? जी हाँ, मनवंतर शब्द में कौन सी संधि होगी? तो मनवंतर शब्द में आपकी यहाँ पे यण संधि हो जाएगी। कौन सी संधि हो जाएगी आपकी? मनवंतर में आपकी यण संधि हो जाएगी, क्योंकि यद्यपि इत्यादि, अत्याचार, नद्यावेग, स्वागतम, अन्वेषण, ये सारे हमारे क्या होते हैं, ए, आपके यण संधि के उदाहरण हैं। मनवंतर की बात करेंगे और यण संधि में ई उ ऋषि ला यावा राला हो जाता है, सभी परिचित होंगे, ठीक है। तो मनवंतर की बात करेंगे।
फर्स्ट ऑप्शन की बात करेंगे। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। मृदाधन औषध से बनने वाली सही शब्द हमें बताना है। मृदाधन औषधि, मृदौषधि, मृदौषधि, मृदाषधि, मृदौषधि। तो मृदाधन औषध से बनने वाला जो संधि होगा वह हमारा हो जाएगा मृदौषधि की बात करेंगे। आ और अ मिलके आ में औ में ही परिवर्तित होता है, मृदौष की बात करेंगे। और एक पहचान हम आपको बता के अवश्य जाएंगे, ठीक है। वो पहचान यह है साथियों कि जब भी अ आए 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 तो हमारा कौन सी संधि होता है? वृद्धि संधि। आए आए अ आए वृद्धि संधि होता है और ए आए ओ आए गुण संधि होता है, ठीक है। तो मृदौषधि की बात करेंगे, आपके वृद्ध संधि की बात करेंगे। हरीश में कौन सी संधि होगी? जी हाँ, हरीश में बहुत ही परिचित होंगे, यहाँ पे दीर्घ होगा, ठीक है। हरिधन ईश बराबर हरीश, हरीश का जो संधि होगा वह दीर्घ स्वर संधि की जिक्र हो चुका है। अगला है कि अन्वीक्षा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? जी हाँ, अन्वीक्षा की बात कर रहे हैं तो अनुधन इच्छा, ठीक है, उ और ई मिलके वी में परिवर्तित हो जाए। अन्वीक्षा शब्द का सही जो संधि होगा वह हमारा अनुधन इच्छा की बात करेंगे, थर्ड ऑप्शन की बात करेंगे। कोई डाउट हो अवश्य कमेंट कीजिए, आपका एक एक कमेंट, आपका कतरा कतरा टाइपिंग जो है जायसवाल सर आप सभी का फीडबैक करते हैं, स्वागत अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं, आपके कमेंट का सम्मान करते हैं। साथियों, किस शब्द में विसर्ग संधि का जिक्र हो चुका है? तो विसर्ग संधि हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कि विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के संयोग से जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। तो किस शब्द में विसर्ग संधि है? तो वह हमारा नीरव, ठीक है, नीरव में हमारा विसर्ग संधि हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी ये बात करते हैं अगले प्रश्न की। पवन, हमने ये शब्द आपको बता भी चुका शायद, ठीक है। पवन का जिक्र आए, पोधन अयन की बात करेंगे। पवन आए, पावक आए, भवन आए, नायक आए, नयन आए, भावुक आए, ये सारे किसके एग्जाम्पल है? ये सारे अयादि संधि के एग्जाम्पल है। अर्थात पोधन अन की बात करेंगे, पवन की बात करेंगे। अगले प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। हिंदी में संधि को कितने भागों में बांटा गया है? बहुत ही सिंपल साधारण सा प्रश्न है। तो सभी लोग जानते हैं हिंदी में जब भी संधि की बात करते हैं तो तीन भागों में बांटा गया है और ये तीन भाग सभी लोग परिचित होंगे। पहला हमारा सुनहरा शब्द आता है और वह होता है स्वर। कहते बिना स्वर के गला अधूरा कहलाता है, ठीक है। और स्वर के कितने हैं? दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण, अयादि, ठीक है। ये आपके कितने हैं? पांच हैं, स्वर संधि के पांच हैं। और दूसरा आता है हमारा व्यंजन। तो हिंदी में संधि के स्वर, व्यंजन और विसर्ग तीन रूप होते हैं, तीन खंड होते हैं। और आपके स्वर में आपके पांच खंड होते हैं, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि की बात करेंगे।
लगभग तीस प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं, बीस प्रश्न और हैं टॉप फिफ्टी में से। अगला प्रश्न है, कामायनी का संधि विच्छेद होगा। काफी बार पूछा यह शब्द है, कामधन आनी, कामधन ऐनी, कामधन आयनी या कमय धन ने। तो कामायनी का जो सही संधि विच्छेद होता है वह कामधन ऐनी होता है। ठीक है, आ और आ मिलके बड़ा आ में परिवर्तित हो जाता है, और जब भी आ आ मिलके बड़ा में परिवर्तित होता है स्वर संधि की जिक्र होता है, और स्वर संधि के किस रूप में किस खंड का जिक्र होता है ये आपको कमेंट करके बताना है। देखिए साथियों, मणिंद्र में कौन सी संधि होगी? जी हाँ, मणिंद्र का जिक्र हो चुका है। जब भी बड़ा आता है, अगर सेकंड अक्षर या बीच का अक्षर कहीं ना कहीं बड़ा हो, ज्यादा जोर दिया जाता है, मतलब दीर्घ स्वर संधि की बात की जाती है। ठीक है, आपका पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला है सम्मोहन का संधि विच्छेद क्या होगा? सहधन मोहन, शमधन मोहन, शमधन मोहन या सहधन मोहन हो जाएगा। तो सम्मोहन का जिक्र हो चुका है। सम्मोहन मतलब मोह की बात करेंगे, ठीक है, तो सम्मोहन का जो संधि विच्छेद होता है वह हमारा समधन मोहन होता है। माँ में क्या होनी चाहिए? हलंत होना चाहिए। सम लिखा होता है लेकिन माँ में आपका हलंत बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला जो प्रश्न दिया गया कि दुष्प्रकृति में कौन सा संधि होगा? स्वर होगा, व्यंजन होगा, विसर्ग होगा या प्रकृति भाव संधि की बात करेंगे। देखिए दुष् दुष्कृति दुष्प्रकृति की बात करेंगे, दुष्कृति की नहीं बात हो रही, दुष्प्रकृति में जो संधि की बात हो रही है तो विसर्ग संधि होगा। ठीक है, दो धन प्रकृति के बराबर तो दुष्प्रकृति हो जाएगा। ठीक है, चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? अभी हमने बताया खंड के नाम से बताया था। ठीक है, तो स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? पांच होते हैं। पांचों को हमने नाम भी बता दिया है, कौन कौन से? दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि की बात करेंगे। और दीर्घ में क्या पहचानी भैया? दीर्घ में सभी जानते हैं बड़ा आ होता है, मतलब समझ गए होंगे। ठीक है, दो वर्णों या दो ध्वनियों के संयोग से होने वाले विकार को क्या कहा जाता है? संधि कहते हैं। सुरेंद्र, विद्यालय, ये सारे संधि के उदाहरण हैं। और गुण संधि का जिक्र होता है, आ उ मिलके ओ बनता है, आ ई मिलके ए बनता है। ठीक है, तो ए और ओ जब बात जब भी हमारे बीच में आता है, शब्द आता है, गुण संधि की बात होती है, वृद्धि का जब भी जिक्र होता है तो आय और हमारा कौन सा होता है वृद्धि में? वृद्धि जो में होता है आय और औ शब्द आए, वृद्धि का जिक्र कर लेते हैं। और जब भी यण की बात की जाती है तो यण में हमारा कौन सा आता है? तो यण में ई उ ला री ऐसे शब्द आए, ये हमारे यावा राला में परिवर्तित हो जाते हैं। यानी कि ऊ को वा, ऋषि को रा और रा को ला में आ। और अगला प्रश्न यहाँ पे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है विसर्ग संधि किसे कहा जाता है?
विसर्ग संधि किसे कहा जाता है? चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर दिखेंगे और चार ऑप्शनों में से आपको सही जो ऑप्शन है वह आपको कलेक्ट करना है। देखिए, विसर्ग से स्वर या व्यंजन के मेल के कारण हुए विकार को ही विसर्ग कहा जाता है, या साधारण भाषा में विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के संयोग से जो विकार होता है उसे विसर्ग कहा जाता है। ये हम ऑलरेडी बता चुके हैं, इसलिए हमारा थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। ही इसमें डाउट होने की कोई गुंजाइश ही नहीं बनती है। अगला प्रश्न है, जगदम्बा शब्द में प्रयुक्त जो संधि है वह स्वर है, अयादि है, गुण है, व्यंजन है। सभी बताइए। जगत धन अम्बा, ठीक है, ता शब्द आ गया है, मतलब यहाँ पे व्यंजन का जिक्र हो चुका है, अर्थात द ऑप्शन की बात करेंगे। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, व्यायाम में कौन सी संधि होगी? हम अक्सर कहते हैं आज जिम करना चाहिए, जिम जाते हैं, वर्कआउट। वर्कआउट क्या होगा? पहले की एक व्यायाम ही था, ठीक है, अब ये वर्कआउट में बदल चुका है आज के कल्चर में। तो व्यायाम में जो कौन सी संधि होती है, तो व्यायाम में आपको संधि बताना, तो यहाँ पे यण संधि हो जाएगी। और यण संधि हमने आपको बताया भी है, क्या बताया यण संधि के बारे में, कि जहाँ पर ई उ ऋषि ला के स्थान पर यारा लावा हो जाता है व्यायाम। यद्यपि इत्यादि इत्यो नदो, ये समझ लीजिए कि जहाँ भी आधा शब्द आपको मिले लगभग यण संधि का यहाँ पे जिक्र हो जाता है, ठीक है। चलिए, अगर कोई भी डाउट हो रहा है अगर किसी भी प्रश्न पर, तो ज़रूर आप लोग कमेंट करके अवश्य बताइएगा। जी हाँ, अगला प्रश्न स्क्रीन पर दे दिया गया है। और अगला प्रश्न यह है कि बहिरंग में शब्द में कौन सी संधि होगी? व्यंजन, दीर्घ, विसर्ग या गुण संधि की बात करेंगे। तो बहिरंग शब्द में कौन सी संधि होगी? तो बहिरंग की बात करेंगे तो सभी लोग परिचित होंगे, विसर्ग संधि हो सकता है, बाकी तो स्वर संधि का जिक्र यहाँ पर कर ही नहीं सकते हैं। सौजन्य शब्द का संधि विच्छेद बताना। जी हाँ, सौजन्य की बात करेंगे तो सौजन्य का सुजन धन या बराबर सौजन्य का जिक्र हो चुका है। यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या होगा? क्या हमारा सही दिया गया है? सभी लोग बताइए। क्या हमारा जो संधि विच्छेद हम बता रहे हैं क्या वह सही है? सभी लोग बताइए, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है कि वैभव शब्द में आपको संधि कौन सी होगी? वैभव की जिक्र हो चुका है, ठीक है। चलिए, वैभव में कौन सी संधि होगी? सभी फटाफट अंदाज में बता दीजिएगा। तो वैभव में यहाँ पे आयादि संधि हो जाएगी, ठीक है। कौन सी हो जाएगी? वैभव में आपकी आयादि संधि की बात करेंगे। अगला प्रश्न है कि निधन अस्त की संधि क्या होगी? तो निधन अस्त में सभी लोग जानते हैं नस्त की जिक्र होगा। क्या हम सही कह रहे हैं? सभी बताइएगा। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दीर्घ संधि का रूप नहीं है, क्या नहीं हो सकता? तो दीर्घ संधि का रूप आ आ मिलके बड़ा आ, ई ई मिलके बड़ी ई, ऊ मिलके बड़ा ऊ, लेकिन ए ए मिलके यहाँ आपका दीर्घ संधि का रूप नहीं है, इसलिए according to question third fourth option हमारा जो द वाला ऑप्शन है वह सही हो जाएगा।
अगला जो प्रश्न दिया गया कि छोटा आ और छोटा ई में जब संधि होती है तो कौन सी संधि होती है? आ ई मिलके ए में परिवर्तित होता है, हमने बताया था गुण संधि होता है, ठीक है। जब भी आ छोटा आ छोटी ई मिलके ए में परिवर्तित हो जाए गुण संधि होता है, ठीक है। जब भी बड़ा आ बड़ी ई मिलके ए में परिवर्तित हो जाता है वो हमारा कौन सा होता है, फिर हमारा संधि बदल जाती है और वह संधि हमारी वृद्धि संधि कहला जाती है, क्योंकि यहाँ पे आई और औ की बात हो जाती है। तो जहाँ पर आपका ए की बात हो और ओ की बात हो वह गुण संधि होता है, और जहाँ पर आपका आई का बात होता है और औ का बात होता है वहाँ पे वृद्धि संधि का जिक्र होता है। अगला प्रेरणा स्पद शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? प्रेरणा स्पद, प्रेरणा आस्पद, प्रेरणा पद या प्रेरणा आस्पद की बात करेंगे तो प्रेरणा आस्पद की बात करेंगे, सेकंड ऑप्शन की जी बात करेंगे। अगला प्रश्न जो स्क्रीन पर आ चुका है ये हम प्रश्न रिपीट कर रहे हैं। उज्जवल का सही संधि विच्छेद क्या होगा हम ऑलरेडी बता चुके हैं, ठीक है। वो हमारा उज्जवल का सही संधि विच्छेद कौन सा होगा? उतधन जल की बात करेंगे बराबर उज्जवल की बात करेंगे, पहले ऑप्शन की बात करेंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। इनमें से कौन सी संधि जो है या किस शब्द में संधि अशुद्ध दी गई है? तो देखिएगा देवी धन अवतरण देव्यवतरण की बात करेंगे, सतधन मार्ग बराबर सन्मार्ग की बात करेंगे, अधिधन अधीन बराबर अध्यधीन की बात करेंगे, लेकिन स्त्री उपयोगी बराबर स्त्री उपयोगी। जो संधि दिया गया है बा ऑप्शन जो हमें लग रहा है कि अशुद्ध दिया गया है, आपके अकॉर्डिंग क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य बता दीजिएगा। अगला दिया गया इनमें से किस शब्द की संधि जो है सही दी गई है, तो सभी परिचित होंगे। पितृधन आज्ञा बराबर पितराज्ञा। क्या दिया गया यहाँ पे ध्यानपूर्वक समझिए, पितृधन आज्ञा बराबर पिताज्ञा दी गई है और ये हमारा बहुत ही अच्छा लग रहा है, ये संधि का जिक्र होगा, ठीक है। मात्राज्ञा पितराज्ञा कोई भी आ जाए, ठीक है, या पित्रादेश मात्रादेश आ जाए तो यहाँ पे क्या होगा, तो पितृधन आज्ञा पितराज्ञा बिल्कुल सही हमारा संधि विच्छेद ऑप्शन होगा। किसकी बात करेंगे, यण संधि की बात करेंगे। अगला यथेष्ट का सही संधि विच्छेद क्या होगा, यथाधन इष्ट, यथधन इष्ट, यथाधन इष्ट की बात करेंगे, यथधन इष्ट की बात करेंगे। तो यथेष्ट का जो सही संधि विच्छेद होता है वह हमारा यथाधन इष्ट होता है, सभी परिचित होंगे, पहले ऑप्शन की बात करेंगे। और टॉप 50 में से पचासवां प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है कि निष्कलंक का संधि विच्छेद क्या होगा, निष्धन कलंक, निष्धन कलंक, निष्धन कलंक या निधन कलंक होगा। तो निष्कलंक में कौन सा संधि विच्छेद होगा और संधि नाम सही नाम सहित आपको कमेंट करके बताना है। और ये प्रश्न जो है हम आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में दे रहे हैं। तो ये टॉप 50 जो हमने संधि से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्न की, I hope सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से आपने समझा, फीडबैक भी किया। और मैं आपके साथ जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करता हूं। बाकी तैयारी चल रही है, ऑलरेडी ज्वाइन कीजिए, अपने टीटी फैमिली को सब्सक्राइब कीजिए, बेहतरीन प्रिपरेशन के साथ सिलेक्शन पाइए, गवर्नमेंट सरकारी सीट घर में लाइए, अपने परिवार को खुश खुशहाल बनाइए और अपना जीवन यापन बेहतरीन कीजिए और अपने देश में शिक्षा के प्रचार में, शिक्षा के सहयोग में अपना जो, जो भी हेल्प है मदद कीजिए, क्योंकि शिक्षा ही प्रकाश है। जय हिंद, वंदे।